SHIKSHA SUDHAR रोजगार आज आपको समान काम समान वेतन मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट के अप्रत्यक्ष रूप से दिए गए दिशा निर्देश के बारे में बताएगा। साथ में आज आपको हम सुनवाते हैं सुप्रीम कोर्ट के माननीय वकील जिन्होंने समान काम समान वेतन मुद्दे का केस शिक्षकों के पक्ष की तरफ से लड़ा था, उनका क्या वक्तव्य है केस के फैसले के बाद। पहले सुनिए वकील साहब ने क्या कहा।
है पर जो सरकार की एसएलपी थी उसको अलाउ कर दिया है और रिट पिटीशन में जो ऑर्डर पास हुआ था उसको स्ट्रक डाउन कर दिया है। एक बड़ा पहलू ये है कि सिर्फ बिहार ही नहीं, गुजरात है, महाराष्ट्र है और नॉर्थ ईस्ट के भी स्टेट्स हैं जहाँ पर नियोजित शिक्षकों को अलग अलग नाम है। यूपी में शिक्षा मित्र था, इनको तीन साल, कहीं पाँच साल, कहीं सात साल में इनको पूरा वेतनमान दिया जाता है। बिहार में तो कभी देने का नाम ही नहीं लिया उन्होंने, पुराने टीचर्स को डाइंग कैडर घोषित कर दिया और जो कॉन्ट्रैक्ट पर रखे उनके उनकी नई नियमावली भी बना दी और वो उनके बराबर, पुराने टीचर्स के बराबर या जो बिहार के अलग टीचर्स वो होते हैं शिक्षक इक्वल पे बैंड पे, उनके बराबर तो हमें वेतन ही कभी नहीं मिल सकता है। उसको कोर्ट ने अपहोल्ड किया, किस ग्राउंड पे किया एक बड़ा मुद्दा है। राइट टू इक्वालिटी हो गई आपकी, राइट टू एजुकेशन का क्या होगा, जिस क्वालिटी एजुकेशन के बारे में कोर्ट्स हमेशा सुनना पसंद करती थी हमारे ही मैटर में।
अभी आप सुन रहे थे राकेश मिश्रा जी, सुप्रीम कोर्ट के वरीय वकील, जिन्होंने समान काम समान वेतन मुद्दे पर शिक्षकों का पक्ष लिया और उन्होंने कहा कि यूपी और अन्य राज्यों में पाँच से सात साल के बाद समान काम समान वेतन मुद्दे पर नियोजित शिक्षकों को उनके वेतनमान के हिसाब से पैसा दिया जाता है, पर बिहार में आज तक कभी नियोजित शिक्षकों के बारे में सोचा ही नहीं गया। ऐसी स्थिति में अन्य राज्यों का हवाला दिया जाता है तो अन्य राज्यों में तो पाँच से सात सालों में दे दिया जाता है, पर बिहार में ये अभी तक संभव नहीं है। उन्होंने साथ में ये भी कहा कि राइट टू एजुकेशन एक्ट के हिसाब से शिक्षकों को समान काम के बदले समान वेतन मिलना चाहिए और साथ में भारत सरकार के गणतंत्र राज्य होने पर उन्नीस सौ छियासठ में अंतर्राष्ट्रीय दस्तावेज पर यह सिग्नेचर हुआ था कि भारत के कर्मचारियों को समान काम के बदले समान वेतन मिलना हक है और उन्हें देना चाहिए। पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट के फैसले को पलटते हुए इसी सुप्रीम कोर्ट ने समान काम के बदले समान वेतन दिया और ये वक्तव्य दिया कि कर्मचारियों में कृत्रिम मानक निर्धारित करके विभेद करना गलत, समान काम के बदले समान वेतन मिलना चाहिए। पर बिहार के फैसले में पता नहीं किस दबाव पर यह बड़ा उलटफेर हुआ और समान काम के बदले समान वेतन नहीं दिया गया, जबकि ये बहुत बड़ा सच है कि अन्य राज्यों में पाँच से सात साल के बाद नियोजित शिक्षकों को समान काम के बदले समान वेतन दे दिया जाता है। अब हम आपको उस खबर के विश्लेषण को भी बताएंगे जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा है, दिशा निर्देश दिया है कि समान काम के बदले समान वेतन मुद्दे के फैसले में अप्रत्यक्ष रूप से ये लिखा गया है कि शिक्षकों को पर्याप्त वेतन मिलना चाहिए। आपके स्क्रीन पर शिक्षकों के पक्ष में मुख्यमंत्री का बड़ा पहल, नियोजित शिक्षकों को वेतनमान देने के लिए बनी कमेटी। ये कमेटी बनी और इस कमेटी के फैसले में शिक्षकों को वेतनमान न दे करके कुछ बढ़ोतरी की गई। ये खबर आपको दिखाना इसलिए ज़रूरी है कि इस खबर के पहलू में आपके लिए कुछ ज़रूरी बातें छिपी हैं। अन्य राज्यों के तुलना में बिहार के वेतन मान की पूरी जानकारी आपको दी जाएगी। आप देख सकते हैं वेतनमान में कितना खर्च में सरकार का आकलन बीस हज़ार करोड़ का सालाना बोझ बढ़ेगा। शिक्षा विभाग का कुल बजट ही करीब बाईस हज़ार करोड़ रुपए का है। अब नियोजित शिक्षकों का पक्ष भी इसमें लिखा हुआ है, वो भी आप सुन लीजिए। तीस हज़ार रुपये मासिक की गणना के आधार पर चौदह हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए का खर्च, इसमें पैंतीस फीसदी हिस्सा राज्य सरकार का होता है, बाकी केंद्र सरकार का होता है। यानी साढ़े पाँच हज़ार करोड़ सालाना का खर्च बोझ बढ़ता बिहार सरकार पर अगर समान काम के बदले समान वेतन दिया जाता। अब दूसरे राज्यों की व्यवस्था भी आप देख लीजिए। सबसे पहले ओडिशा, छः साल की सेवा वाले शिक्षा सहायकों को अस्थायी शिक्षक माना गया है ओडिशा में। छत्तीसगढ़ का आप देख लीजिए, शिक्षकों के तीन स्वर्ग वेतनमान के साथ पे ग्रेड। अब देखिए हरियाणा का तीन कोटियाँ वेतन उन्नीस से छब्बीस हज़ार के बीच। ये अन्य राज्यों का आंकड़ा है, जबकि बिहार में आज तक कभी वेतन बढ़ोतरी और वेतनमान की बात की ही नहीं गई नियोजित शिक्षकों के लिए। ये बहुत बड़ा सवाल है, आखिर बिहार में ये भेदभाव क्यों? यूपी का देख लीजिए, शिक्षा मित्रों को पैंतीस सौ रुपये का मानदेय मिलता था, 2010 के बाद नियुक्ति बंद है। सहायक शिक्षकों को तिरानवे सौ रुपये का पे ग्रेड मिलता है। ये यूपी का है। यूपी और बिहार के हालात में ज़्यादा का फ़र्क नहीं है अन्य राज्यों की तुलना में। SHIKSHA SUDHAR रोज़गार आंदोलन आपको विश्लेषित करता है कि बिहार में शिक्षा का स्तर जो गिर रहा है, इसके पीछे नेताओं का और उच्च अधिकारियों का बहुत बड़ा हाथ है। अगर सही ढंग से सही वक्त पर सही निर्णय लिए जाते तो आज समान काम के बदले समान वेतन की चर्चा ही नहीं होती। बने रहिए हमारे साथ आगे और ताज़ा तरीन खबरों के लिए।